जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, जब भी इंडिया इंडिजीनियस तरीके से कोई भी नया हथियार को बनाता है तो उसके बारे में आप लोगों को मीडिया में खबर जरूर मिल जाता होगा। पर इनमें से ऐसे कुछ छोटे छोटे हथियार है जो सुनने में तो इतना महत्वपूर्ण नहीं होता है, पर उसे असल में देखे तो काफी ज्यादा ताकतवर होता है। दोस्तों, ऐसे ही एक हथियार का परीक्षण इसी साल जून महीने के दरमियान किया गया था, पर इसके बारे में खबर ज्यादा पब्लिक नहीं किया गया और ना ही मीडिया में इस हथियार को लेके इतना ज्यादा हलचल हुआ। और दोस्तों, ये है इंडिया के खुद के बनाया हुआ Maareech anti torpedo decoy system, जिसे जून 26 के दिन परीक्षण किया गया था। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को इसके महत्व और इसके खूबियों के बारे में बताऊंगा, जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में मैं आप लोगों को फिफ्थ जनरेशन के एक नया एरियल टारगेटेड ड्रोन के बारे में बताऊंगा जो हाल ही में बनाया गया है। तो दोस्तों, जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, जून 26 के दिन DRDO के तरफ से बनाया हुआ ये नया advance anti torpedo decoy system Maareech का परीक्षण किया गया। DRDO के तरफ से बनाया हुआ ये सिस्टम इंडिया के नेवी के किसी भी सरफेस शिप के ऊपर लगाया जा सकता है और ये आसानी से दुश्मन के टॉर्पेडो को detect, locate, divert और neutralize कर सकता है। नेवी के प्रेस रिलीज के मुताबिक इस हथियार के जो प्रोटोटाइप वर्जन है उसे नेवी के एक नॉमिनेटेड जहाज के ऊपर सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया और परीक्षण में इस सिस्टम ने बाखूबी अपना रोल निभाया। और नेवी द्वारा ये भी जानकारी दिया गया है कि आने वाले समय में Naval Staff Qualification Requirement के हिसाब से इसके कुछ और परीक्षण किया जाएगा। दोस्तों, इस हथियार का डेवलपमेंट असल में नेवी और DRDO के तरफ से किया गया एक ज्वाइंट प्रयास है, जो खाली नेवी को इंडिजनाइज नहीं करेगा बल्कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के Aatma Nirbhar भारत के संकल्प को भी आगे बढ़ाएगा। अब चलिए दोस्तों, जानने का कोशिश करते हैं कि एडवांस टॉर्पेडो डिफेंस सिस्टम होता क्या है। दोस्तों, जिस तरीके से एयर डिफेंस सिस्टम मिसाइल और रडार्स के मदद से दुश्मन के एयरक्राफ्ट और मिसाइलों को detect करता है, वैसे ही advance torpedo defence system sonars और टॉर्पेडो डेकॉय के मदद से दुश्मन के जहाज और जहाज से आने वाले टॉर्पेडो को खाली detect नहीं बल्कि उसे भ्रमित और उसे डिस्ट्रॉय भी करता है। और एडवांस तरीन इन सिस्टम में ऑटोमेटेड सिस्टम लगा हुआ रहता है जो ऑटोमेटिकली दुश्मन के जहाजों को detect करना और उससे निकलने वाले टॉर्पेडो को रास्ते में ही ध्वस्त करने में सक्षम होता है। इंडिया के तरफ से बनाया हुआ Maareech ऐसा ही है दुनिया का सबसे एडवांस तरीन anti torpedo defence system में काउंट किया जा रहा है। और चलिए जानते हैं दोस्तों कि ये किस तरीके से काम करता है। दोस्तों, एक Maareech anti torpedo defence system में कई सारे इक्विपमेंट होता है, जिनमें सबसे पहले नाम आता है हल माउंटेड सोनार। दोस्तों, ये एक सोनार है जो जहाजों के हल में लगाया हुआ रहता है। इस सोनार के मदद से दुश्मन के टॉर्पेडो को locate किया जाता है और टॉर्पेडो के इंफॉर्मेशन को और अन्य इंफॉर्मेशन को प्रोसेसर यूनिट तक भेजा जाता है। दोस्तों, सोनार से मिले हुए इंफॉर्मेशन के तहत फिर एक्टिव होता है इस डिफेंस सिस्टम के दूसरा इक्विपमेंट, जो कि एक टोड डिकॉय और विंच सिस्टम होता है। दोस्तों, Maareech सिस्टम में कई सारे डिकॉय का इस्तेमाल किया गया है जो एक एरे में रखा जाए तो करीबन 100 मीटर लंबा होगा। दोस्तों, इन डिकॉय को समुद्र में लॉन्च करने के लिए जहाज के ऊपर माउंटेड विंच सिस्टमों का मदद लिया जाता है। दोस्तों, इसके अलावा Maareech सिस्टम में एक्सपेंडेबल डिकॉय भी होता है जो जहाज के इंजन से निकलने वाले फ्रीक्वेंसी जैसे ही नॉइज पैदा कर सकता है। और दोस्तों, इससे दुश्मन के जहाज के सोनार और टॉर्पेडो में लगे हुए इक्विपमेंटों को भ्रमित किया जा सकता है। और ये टोटल सिस्टम के जो सबसे महत्वपूर्ण अंग है वो है इसमें इस्तेमाल होने वाले डिस्प्ले कम प्रोसेसर यूनिट। दोस्तों, ये टोटल सिस्टम को परिचालित करता है और सोनार से निकलने वाले इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने के अलावा किस तरीके से इन डिकॉय सिस्टमों को और एरे को लॉन्च किया जाएगा, उसका भी परिचालना इस सिस्टम के द्वारा ही किया जाता है। दोस्तों, कुल मिला के ये दुश्मन के टॉर्पेडो को ऐसे दर्शाने का कोशिश करता है कि असल जहाज़ ये डिकॉय है, जिस वजह से टॉर्पेडो डिकॉय को जहाज़ समझ के उसमें ही टकरा जाता है और वहीं पे ही एक्सप्लोड हो जाता है। दोस्तों, भारत की तरफ़ से बनाया हुआ ये हथियार आने वाले समय में इंडिया के हर एक जहाज़ पे ही लगाया जाएगा, जो जहाज़ को दुश्मन के सबमरीन और दुश्मन के जहाजों से निकलने वाले टॉर्पेडो से खाली बचाएगा नहीं, बल्कि इतना मज़बूत करेगा कि आने वाले समय में किसी भी एडवांस तरीन टॉर्पेडो के लिए Indian Navy के जहाज़ के आसपास भी भटकना पॉसिबल नहीं होगा। दोस्तों, अब चलिए जानने का कोशिश करते हैं फिफ्थ जनरेशन के नया एरियल टारगेट ड्रोन कैसा है और कौन सा देश इसे बना रहा है। दोस्तों, ये असल में फाइव जी नामक एक एडवांस तरीन ड्रोन है, जिसे अमेरिका द्वारा बनाया गया है और अब इसे इस महीने के अंत तक ट्रायल करने के लिए तैयार भी किया गया है और इसका फ्लाइट ट्रायल भी होगा। वैसे अगर देखें तो इस महामारी की वजह से फ़िलहाल इसका ट्रायल थोड़ा डिले हुआ है, जबकि इसका ग्राउंड ट्रायल ऑलरेडी पिछले महीने के 18 तारीख तक कंप्लीट हो गया था। अमेरिका द्वारा इस ड्रोन का ट्रायल Utah में Dugway Proving Ground में किया जाएगा। दोस्तों, ये नया ड्रोन के ट्रायल के लिए अमेरिका द्वारा ऑलरेडी कुछ पैरामीटर को सेट किया गया है, जिसके तहत इस ड्रोन के ट्रायल के दरमियान टेक ऑफ़ और लैंडिंग एक महत्वपूर्ण कड़ी होगा। जबकि इसके अलावा टेस्ट के लिए जो प्रोटोटाइप बनाया गया है, उसे छह दिन के अंदर 24 टैक्सी ट्रायल 15 लो स्पीड और 9 हाई स्पीड ट्रायल से भी गुजरना है। दोस्तों, अमेरिकी एयरफोर्स के रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका को कई सालों से इसी तरीके का टारगेट ड्रोन का इंतज़ार था, जो अमेरिकी एयरफोर्स और अमेरिकी ग्राउंड फोर्सेस को फिफ्थ जनरेशन के खतरों से निपटने के लिए तैयार कर पाए। दोस्तों, एक एरियल टारगेट ड्रोन ऐसा ड्रोन होता है जो किसी भी देश के सरफेस टू एयर मिसाइल और एयर टू एयर मिसाइल परीक्षण के लिए महत्वपूर्ण ज़रिया होता है। और यहाँ पे फिफ्थ जनरेशन के एरियल टारगेट ड्रोन मतलब ऐसा ड्रोन है जो लो ऑब्जर्वेबल हो मतलब जो एक तरीके से स्टेल्थ हो, ताकि यह स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्ट के जैसे ही बिहेव करे। अमेरिका इन ड्रोनों का इस्तेमाल करके अपने फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट और सरफेस टू एयर मिसाइल और एयरक्राफ्टों से फायर किए जाने वाले एयर टू एयर मिसाइलों का टेस्ट करेगा, जबकि इसका इस्तेमाल करके अपने एयर डिफेंस सिस्टम और रेडरों का भी परीक्षण अमेरिका आसानी से कर पाएगा। दोस्तों, इस तरीके का परीक्षण से अमेरिका अपने फोर्सेस को दुश्मन के फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट और लो ऑब्जर्वेबल एरियल व्हीकल के साथ साथ दूसरे स्टेल्थ हथियारों के खिलाफ तैयार कर पाएगा। दोस्तों, अमेरिका की तरफ़ से जो ये फाइव जी प्रोजेक्ट को बनाया गया है, इसमें कई सारा सुपीरियर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया है। इनमें ऐसे भी कुछ टेक्नोलॉजी है जो फ़िलहाल फिफ्थ जनरेशन के एयरक्राफ्टों में ही इस्तेमाल किया जा रहा है, जैसे कि इसके इंजन के थ्रस्ट वेक्टरिंग टेक्नोलॉजी और इसका स्टेल्थ कैरेक्टरिस्टिक्स। फ़िलहाल तो इन एरियल ड्रोनों का मीडियम ट्रायल ही होगा, लेकिन बाद में इसका संपूर्ण रूप से एक बार अमेरिकी फोर्सेस में शामिल करने के बाद एयर डिफेंस यूनिट और एयरफोर्स के टेस्ट के लिए इसे भी भरपूर तरीके से इस्तेमाल किया जाएगा। दोस्तों, इन ड्रोनों को डेवलप करने के पीछे तीन प्रमुख अमेरिकी कंपनी शामिल है, जिनमें सीएरी टेक्निकल सर्विसेज़ जो इन ड्रोनों का प्राइम कॉन्ट्रैक्टर है, जबकि इसके अलावा ड्रोनों के सब सिस्टमों को फर्स्ट ऑप्टिकल इंजीनियरिंग नामक कंपनी द्वारा बनाया गया है और ड्रोनों में इस्तेमाल होने वाला सॉफ्टवेयर 5D सिस्टम नामक एक कंपनी द्वारा बनाया गया है। दोस्तों, इन कंपनियों के तरफ से हर तरीके का सतर्कता के ऊपर ध्यान रखा गया है ताकि इन ड्रोनों का रडार क्रॉस सेक्शन कम हो, चाहे वो इसका विंग डिजाइन हो या फिर इसका एयर इंटेक हो। इसे ऐसे करके बनाया गया है कि इसके इंजन से प्रोड्यूस होने वाले नॉइज भी कम है और हीट सिग्नेचर भी इतना कम होता है कि इन ड्रोनों का रडार क्रॉस सेक्शन लगभग ना के बराबर है। दोस्तों, इन ड्रोनों के टेस्ट को इतना महत्वपूर्ण माना जा रहा है कि अमेरिकी एयरफोर्स के उच्च अधिकारियों के अलावा डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के उच्च अधिकारियों द्वारा भी इस परीक्षण के हिस्सा बने जाने का बात भी कहा जा रहा है। दोस्तों, अमेरिका के ये ड्रोन अगर सक्सेसफुल बन जाता है तो आने वाले समय में अमेरिका अपने फोर्सेस को चाइना के स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्ट जे ट्वेंटी और रशिया के stealth fighter aircraft Sukhoi S U fifty seven के खिलाफ तैयार कर पाएगा, जबकि जिस तरीके से रशिया और चाइना द्वारा हाइपरसोनिक व्हीकल और हाइपरसोनिक मिसाइलों का तैयारी किया जा रहा है, उसे भी काउंटर करने के लिए अमेरिका अपने एयर डिफेंस सिस्टम और हथियारों को तैयार कर पाएगा। तो दोस्तों, देखना यह है कि अमेरिका का ये परीक्षण कितना हद तक सफल रहता है और इससे आने वाले समय में अमेरिकी फोर्सेस को टेक्नोलॉजिकली और ट्रेनिंग वाइज कितना ज्यादा मदद मिलता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।